नमस्कार, आप देख रहे हैं VOICE OF PANIPAT और मैं हूं आपके साथ सोनम। आप भी ऐसी महिलाओं से सावधान हो जाएं। पूरी खबर क्या है हम आपको वो पूरी डिटेल में बताएंगे। उससे पहले आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। पानीपत के कपड़ा व्यापारी को महिला ने अपनी बातों में ऐसा फंसाया कि वो फंसता ही चला गया। पहले तो महिला उसके साथ WhatsApp पर चैटिंग करती रही और फिर दोनों में बातें होने लगी। बातें होने लगी तो महिला ने उसके साथ व्यापार करने की बात रखी और दोनों में रजामंदी हुई। उसके बाद बकायदा कारोबार को आगे बढ़ाने के लिए दोनों में मीटिंग भी तय हुई और मीटिंग के लिए स्पेशल पानीपत के एक होटल में एक रूम भी बुक किया गया। लेकिन जैसे ही पानीपत का कपड़ा व्यापारी उस होटल के कमरे में जाता है तो उसके साथ एक महिला आती है। महिला लेकिन अपने साथ एक अपनी साथी को भी लेकर वहां पर आती है और जैसे ही वो तीनों उस कमरे में पहुंचते हैं तो महिला उसको अपनी बातों में फंसाती है और सबसे पहले शराब ऑर्डर करती है और फिर खाने का सामान भी मंगवाया जाता है। तीनों मिलकर पहले तो शराब पीते हैं और उसके बाद खाना भी खाते हैं, लेकिन कुछ देर बाद ही कपड़ा व्यापारी नशे की हालत में बेसुध होने लग जाता है। ये देखते ही दोनों महिला उस पर वार कर देती हैं और उसके साथ झपटमारी करनी शुरू कर देती हैं और उससे सोने की चैन, पर्स और नकदी लेकर फरार हो जाती है। लेकिन जब कपड़ा व्यापारी को होश आता है तो वो उस वक्त अस्पताल में होता है, जिसके बाद कपड़ा व्यापारी पुलिस में शिकायत देता है और पुलिस दबिश देते हुए एक महिला को आज गिरफ्तार कर लेती है। आप भी देखिए पूरी रिपोर्ट। अंसल स्थित ओरलेव होटल की कमरे में कारोबारी को शराब पिलाकर लूट की वारदात को अंजाम देने वाली एक महिला को यूपी के गाजियाबाद से काबू करने में थाना सेक्टर तेरह सत्रह पुलिस की टीम ने काबू करने में कामयाबी हासिल की। आरोपी महिला की पहचान मधुमिता के रूप में हुई। पांच दिन की पुलिस रिमांड के दौरान पुलिस पूछताछ में आरोपी महिला से खुलासा भी हुआ कि वारदात में शामिल उसकी दोस्त पूजा के साथ उसने लूटी गई पचास हजार रुपए की नकदी को दो बराबर हिस्सों में बांट लिया था और चैन पूजा ने अपने पास रख ली थी। चैन को बेचने के बाद में बंटवारा भी होना था। आरोपी मधुमिता ने अपने हिस्से में आए पच्चीस हजार रुपए में से कुछ पैसे खाने पीने में खर्च कर दिए और बची बारह हजार सात सौ पचास रुपए की नकदी बरामद कर रिमांड अवधि पूरी होने पर आरोपी महिला मधुमिता को कोर्ट में पेश कर जेल भेजा गया। दरअसल महिला WhatsApp नंबर पर बात कर रही थी। महिला ने अपना नाम सबसे पहले प्राची बताते हुए उसके साथ कपड़े का कारोबार करना शुरू करने की बात कही थी।
व्यापार करने के सिलसिले में 5 जनवरी को उनकी एक मीटिंग पानीपत अंसल में स्थित ओरलेव होटल के कमरे में हुई। मीटिंग में महिला अपनी एक महिला दोस्त को भी साथ लेकर आई थी। मीटिंग के दौरान बातचीत करने के साथ ही उन सभी ने शराब पीने के साथ खाना भी खाया। इस दौरान उसको नशा हो गया तो दोनों महिलाएं उससे छीना झपटी करने लगी। उसने विरोध किया तो महिला ने पीछे से किसी चीज से सिर पर वार भी कर दिया। सिर से खून बहने लगा तो वो सिर को पकड़कर बैठ गया। दोनों महिलाएं उसके गले से सोने की चैन, जेब से पचास हजार रुपए की नकदी और पर्स निकालकर फरार हो जाती हैं। बाद में जब उसे होश आया तो वो उस वक्त हॉस्पिटल में था। पुलिस ने बताया कि मधुमिता की गिरफ्तारी के बाद पूजा की गिरफ्तारी के लिए भी लगातार पुलिस दबिश दे रही थी, लेकिन महिला अपने ठिकाने बदल बदल के रह रही थी, जिसकी वजह से वो अभी तक पुलिस की गिरफ्त से फरार है। फिलहाल पुलिस उस महिला की गिरफ्तारी करने के लिए लगातार दबिश दे रही है ताकि दूसरी महिला को भी गिरफ्तार किया जा सके। हालांकि पुलिस ने यह भी बताया है कि जो महिला फरार है, जिसका नाम पूजा है, उस पर पहले से ही कई आपराधिक मामले दर्ज भी हैं। तो आप क्या कुछ कहेंगे इस खबर को लेकर, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। साथ ही वीडियो को शेयर जरूर करें। नमस्कार।